Trespass in torts, trespass in torts मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि trespass क्रिमिनल लॉ में भी होता है। तो डेफेमेशन की जैसे क्रिमिनल trespass भी हो सकता है और सिविल trespass भी हो सकता है, डिपेंड करता है सामने वाले को कौन सी रेमेडी चाहिए। तो trespass torts में होता है एक unlawful act committed against the property of another person and also against another person. काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है, trespass सिर्फ किसी के प्लॉट में घुसना नहीं होता, किसी को झापट मारना भी टॉर्ट में trespass होता है। तो इसको कैटेगराइज कैसे करेंगे? इसको कैटेगराइज करेंगे trespass to property में, जो कि होगा trespass to land, मतलब इमूवेबल प्रॉपर्टी में trespass, और trespass to movable property भी होता है। फिर उसके बाद दूसरी कैटेगरी है trespass टू पर्सन, जिसमें आप पर्सन के ऊपर trespass कर रहे हो। उसके दो मेथड्स होते हैं, एक होता है असॉल्ट, एक होता है बैटरी। इस वीडियो में हम trespass to property पढ़ेंगे और trespass टू पर्सन इसका नेक्स्ट वीडियो होगा, एंड में मैं लिंक दे दूंगा। आ, और ये एक बात ध्यान रखना, trespass आईपीसी के अंडर में 441 से चालू होता है, बहुत सारे अलग अलग तरह के होते हैं। यहाँ पे वीडियो का लिंक आ जाएगा तो वो भी देख लेना अगर आईपीसी का क्रिमिनल trespass आपको देखना है तो। तो गाइस जब trespass to land की बात आती है तो अपने को पता होना चाहिए लैंड क्या होता है। तो देखो लैंड, सबसे पहली बात तो जो ज़मीन है, जो सॉइल है, वो तो होता ही है, वो तो ऑब्वियस है। लेकिन उसके अलावा जो जो चीज़ें उस पर अटैच है ना, जैसे घर, दीवारें, हैंडपम्प, खंबे, कुछ भी अगर उस पर अटैच है ना, वो सब भी लैंड का पार्ट होता है, परमानेंटली अटैच होना चाहिए वो उस वक्त, तो वो लैंड का पार्ट माना जाएगा। उसके अलावा इन दोनों चीज़ों के अलावा जो लैंड के ऊपर की थोड़ी हवा का एरिया होता है ना, ऐसा थोड़ी ना है कि आपका लैंड है और उसके ऊपर फिक्सचर्स के अलावा कोई लैंड से दो फुट हवा में ड्रोन उड़ा ले आपके घर के अंदर, तो ये थोड़ी ना अलाउड है। तो थोड़ा ऊपर का एयर स्पेस भी एक रीजनेबल लिमिट तक आपका ही होता है, और ज़मीन के अंदर भी, ठीक है, ज़मीन के अंदर भी थोड़ी सी ज़मीन आपकी होती है एक रीजनेबल लिमिट तक। तो trespass to land होता है इनमें से किसी भी चीज़ों के साथ, सॉइल, उसके ऊपर परमानेंटली फिक्स चीज़ें, ऊपर का एयर स्पेस और नीचे का सब सॉइल, इनमें से किसी भी चीज़ों के साथ इंटरफियरेंस, ठीक है, उनमें से किसी भी चीज़ का पोजेशन या एंजॉयमेंट, लैंड, लैंड लिखा है ना, और लैंड में सब कुछ आता है, का इंटरफियरेंस जो होता है वो होता है trespass, ठीक है। डायरेक्ट इंटरफियरेंस trespass होता है, इनडायरेक्ट इंटरफियरेंस न्यूसेंस होता है, जो अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, उसका वीडियो यहाँ पे आ जाएगा, देख लेना। फिर बात आती है इंटरफियरेंस कौन कर सकता है। इंटरफियरेंस कोई आदमी खुद कर सकता है, ठीक है, या कोई मटेरियल ऑब्जेक्ट कर सकता है। जैसे मान लो वो कोई डंडी से कर रहा हो इंटरफियरेंस, या उसका कुछ सामान अंदर आ गया हो, या वो कचरा फेंक दे अंदर, ठीक है, या फिर उसका जानवर आ गया हो। जैसे मान लो किसी आदमी की भेड़ बकरी अंदर घुस के तुम्हारे गार्डन में खा गई कचरा वचरा, ठीक है, नहीं खाई सिर्फ घुस गई तो भी trespass है, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, एक्शनेबल पर से होता है, ज़रूरी नहीं है trespass में डैमेजेस दिखाना। एक और बात ध्यान रखना कि जैसे मान लो ये मेरा प्लॉट ऑफ लैंड है, इसमें मैं किसी को बोलता हूँ कि भाई तू अंदर आ जा, तेरे को मैं परमिशन देता हूँ, ये अंदर आ गया, और जब ये अंदर आ जाता है तो मैं बोल देता हूँ कि नहीं तुम्हारी परमिशन रिवोक हो चुकी है, बाहर चले जाओ। तो अगर ये रीजनेबल टाइम में अगर बाहर नहीं जाता है तो ये भी trespass होगा, इसे बोलते हैं trespass अब इनिशियो। trespass के लिए मेनली दो रेमेडीज़ हैं, पहली रेमेडी है डैमेजेस यानी कंपनसेशन, और दूसरा इंजंक्शन जो trespass है उसको रोक देना। नेक्स्ट आता है essentials of trespass to land. क्या क्या असेंशियल्स जरूरी हैं तब वो trespass माना जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट असेंशियल तो देखो अनऑथराइज्ड एंट्री है, मतलब बिना परमिशन के एंट्री अगर आपने लैंड पे ले ली तो ये सबसे ज़रूरी है। सेकंड असेंशियल है land must be in possession of plaintiff. Actual possession भी हो सकता है, कंस्ट्रक्टिव पोजीशन भी हो सकता है। जैसे मान लो कोई सर्वेंट के पोजीशन में है मास्टर का लैंड, तो वो कंस्ट्रक्टिव पोजीशन है, ठीक है, एक्चुअली मास्टर के पोजीशन में ही है लेकिन अभी सर्वेंट के पोजीशन में भी है, तो ये पोजीशन जरूरी नहीं है ओनर हो लैंड का, वो बस पोजीशन होना चाहिए लैंड का उसके पास। और तीसरा असेंशियल है जो एंट्री है वो वॉलेंट्री होनी चाहिए और इंटेंशनल होनी चाहिए, इनवॉलेंट्री नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो अब इसमें केस लॉ से अपन देखेंगे तो इंग्रेडिएंट्स ढंग से समझ में आएंगे। अनऑथराइज्ड एंट्री का पहला केस लॉ है ग्रेगरी वर्सेस पाइपर। इसमें डिसाइड हुआ था कि कचरा फेंकना दूसरे के लैंड में भी trespass है। बताया था ना मैंने, इंटरफेरेंस मटीरियल ऑब्जेक्ट के साथ भी हो सकती है, ज़रूरी नहीं है आदमी घुसेगा तो ही trespass होगा। ऐसे ही अब्दुल गानी वर्सेस सड़ूराम, सड़ूराम <laughs> सड़ूराम, अब देखो इससे केस से याद रखना, सड़ूराम नाम है और ये सड़ा पानी डिफेंडेंट के लैंड में भेज रहा था तो उसको trespass बोला गया था। तो सड़ूराम ने सड़ा पानी भेज दिया डिफेंडेंट के लैंड में तो वो हो गया trespass. नेक्स्ट आ गया Kelson versus Imperial Tobacco Company. इसमें ध्यान रखना इंपीरियल टबैको कंपनी है ना, तो इंपीरियल टबैको कंपनी ने एक एडवर्टाइजमेंट का बोर्ड लगाया था और वो एडवर्टाइजमेंट का बोर्ड थोड़ा हाइट में ऊपर था, लेकिन वो मतलब उसके लैंड के ऊपर के एरिया में आ रहा था जो अपना प्लेंटिफ था उसके। तो कोर्ट ने बोला था कि देखो आपके लैंड के ऊपर का एक रीजनेबल एरिया भी आपका होता है, तो आप उसमें ऐसे प्रोट्रूड नहीं कर सकते बोर्ड, डिफेंडेंट को बोला था आप ऐसे प्रोट्रूड नहीं कर सकते, तो वो बोर्ड जो हवा में भी आ रहा है ना वो भी trespass इसमें माना गया था। तो इंपीरियल टबैको कंपनी का एडवर्टाइजमेंट बोर्ड था, इससे याद रखना। फिर है बर्नस्टीन वर्सेस स्काई व्यूज। अब स्काई व्यूज से ये केस लॉ याद करो, एरियल फोटोज ली गई थी आसमान से व्यू, ठीक है, एरियल फोटोज ली गई थी बहुत ऊपर से, होती है ना गूगल मैप्स में जैसी आती है, वो फोटोज ली गई थी बहुत ऊपर से, और उसमें जो अपना प्लेंटिफ था उसका लैंड का फोटो आ रहा था, तो उसने केस कर दिया था कि ये trespass है। तो कोर्ट ने बोला देखो इतनी ऊपर से एक रीजनेबल लिमिट से बहुत ऊपर हो गया, ठीक है, वहां से अगर आपकी फोटो लिए लैंड की तो वो कोई trespass नहीं है, तो इसमें बोला था trespass नहीं है। ऐसे ही बुली कोल माइनिंग कंपनी, अब इसमें ध्यान रखना माइनिंग कंपनी है, तो माइनिंग कंपनी क्या करती है, माइनिंग करती है, माइनिंग करती है तो क्या करा होगा trespass में, subsoil below land to reasonable limit is part of land. ये इस केस में हेल्ड हुआ तो क्या किया होगा, उसके नीचे गड्ढा खोद लिया होगा था। ये कोल माइनिंग कंपनी ने माइनिंग कर दी थी अपने प्लेंटिफ के लैंड के नीचे और काफ़ी ऊपर ही कर दी थी, मतलब ज़्यादा डीप में नहीं गए थे, तो वो रीजनेबल लिमिट तक सबसॉइल अपना एरिया होता है, तो ये भी trespass बोला गया था। अब बात आती है entry must be voluntary and intentional. अब इसमें केस लॉ देखो तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। बेसली वर्सेस क्लार्कसन, इसमें डिफेंडेंट अपना घास काट रहा था अपने एरिया की, तो उसने बाउंड्री क्रॉस कर ली गलती से, ठीक है, घास वो इंटेंशनली काट रहा था, बाउंड्री गलती से क्रॉस करी और अपने नेबर की भी घास काट दी, ठीक है। वैसे नेबर को तो खुश होना चाहिए कि मेरा काम कर दिया, मेरे को तो बहुत बेकार लगता है घास वास काटने का काम, तो नेबर की भी काट दी, लेकिन नेबर को पसंद नहीं आया, उसको ये लगा था कि ये मेरा लैंड है, लेकिन उसने एक्चुअली नेबर की काटी थी, नेबर को पसंद नहीं आया, नेबर ने कर दिया क्लेम trespass का। कोर्ट ने बोला कि देखो सुनना ध्यान से, कोर्ट ने बोला कि देखो जो आपने बोला कि मिस्टेक हुई है, ठीक है, वो मिस्टेक आपकी बाउंड्री के रिगार्डिंग में हुई थी, ठीक है, जो आप ग्रास कटिंग कर रहे थे ना वो इंटेंशनल था। तो भले ही आपने बाउंड्री के लिए मिस्टेक कर दी हो, लेकिन आपने trespass करा है क्योंकि आपकी एक्ट इंटेंशनल थी, ठीक है। अब इसको ऐसे समझो, वॉलंटरी एंड इंटेंशनल को काफ़ी स्ट्रिक्ट माना जाता है, ठीक है। ऐसे नहीं कि गलती मुझे पता नहीं था आपका लैंड है, ऐसे नहीं होता। इनवॉलेंट्री का और या इनइंटेंशनल अनइंटेंशनल का मतलब होता है कि जैसे आपको कोई ज़बरदस्ती लेके आ गया, जैसे स्मिथ वर्सेस स्टोन में डिफेंडेंट को उठा के कुछ लोग बाय फोर्स किसी और के लैंड में ले आए थे, तो कोर्ट ने बोला था कि ये trespass नहीं होगा क्योंकि ये पूरी तरह इनवॉलेंट्री एक्ट है। इसमें डिफेंडेंट अब क्या करे, कोई तुम्हें ज़बरदस्ती उठा किसी के लैंड पे ले जाए तुम क्या कर लोगे। तो कोर्ट ने बोला था कि उस जो आदमी को ज़बरदस्ती लाया गया था उसके लिए trespass नहीं है क्योंकि ये वाला एसेंशियल वॉलंटरी वाला फुलफिल नहीं हो रहा, लेकिन जो लोग उसे लेके आए थे ना उनके लिए trespass है। इतनी जल्दी एक दो तीन चार पाँच छः सात केस कर डाले अपन ने खटाखट, ठीक है। ऐसे करनी चाहिए पढ़ाई, जो काम का है पढ़ो और स्किप मारो। तो अपन देखते हैं defences to trespass to land. अब देखो इसमें सबसे पहला डिफेंस है लाइसेंस। लाइसेंस मतलब वही ऑथराइजेशन, मतलब आपका लैंड है, आपने बोला कि भाई तू आ जा, तो वो आ गया, तो उसने trespass नहीं करा। लेकिन मान लो आपका लैंड है, आपने उसको बोला भाई तू आ जा, वो आ गया, लेकिन फिर आपने बोला कि भाई तू अब निकल जा, और वो नहीं निकला, तो वो trespass होगा। मतलब जब ऑथराइजेशन रिवोक हो जाएगी, ऑलरेडी बता चुका हूँ ना मैं, जब ऑथराइजेशन रिवोक हो जाएगी तब उसको निकलना पड़ेगा। अगर वो नहीं निकला तो उसे बोलेंगे trespass अब इनिशियो, मतलब शुरू से ही trespass माना जाएगा उसको ऑथराइजेशन रिवोक होने के बाद अगर वो नहीं निकला तो। अगला डिफेंस है जस टर्शियाई। जस टर्शियाई मतलब होता है third party rights claimed by non right holder. अब इसका बहुत कंफ्यूजिंग सा सुना ना ये। अब इसको ऐसे समझो कि मान लो ये पर्सन है, इसका लैंड है, लेकिन ये पर्सन उस लैंड के लिए trespass का क्लेम कर रहा है कि भाई ये थर्ड पर्सन लैंड के अंदर घुस गया, तो ये थर्ड पर्सन बोलेगा कि भाई तेरा तो कोई राइट ही नहीं है मेरे पे केस करने का, क्योंकि जो राइट तू एक्सरसाइज कर रहा है वो एक्चुअली इस बंदे का, इस बंदे ने तो मेरे पे केस किया ही नहीं। तो ये जस टर्शियाई का डिफेंस होता है जो trespass में यूज होता है। और अगला डिफेंस है नेसेसिटी। नेसेसिटी मतलब सिंपल, इसमें क्या एक्सप्लेन करूँ, नेसेसिटी भाई ज़रूरी था घुसना, मजबूरी थी मेरी। अब इसका एग्जांपल लो, Esso petroleum company versus Southport corporation. अब इसमें क्या होता है, कैप्टन था शिप का, उसने ऑयल को शोरलाइन पे फ्लोट होने दिया था, मतलब शिप विप डूब रही थी, कुछ डिफेक्ट डिफेक्ट हो गया था, तो उसने ऑयल सारा रिलीज कर दिया, वो सारा शोरलाइन में आ गया, तो trespass का केस हुआ। लेकिन कोर्ट ने बोला कि भाई उसको अपने शिप को और क्रू की जान बचानी थी और ज़रूरी था ये वो ऑयल छोड़ना, वरना शिप डूब जाती, तो ये नेसेसिटी थी, तो इसमें trespass में डिफेंस दे दिया गया कि भाई नेसेसिटी थी तो चलो भाई तेरे को अलाउ कर देते हैं। लेकिन इसमें एक बात ध्यान रखना कि नेसेसिटी का मतलब ये नहीं है कि आपके पास दूसरा ऑप्शन है और वो दूसरा ऑप्शन इतना अच्छा नहीं है करके आप आ जाओ कि यार मैं तो तुम्हारे लैंड से आ गया क्योंकि मेरे को एक किलोमीटर घूम के नहीं आना था, ये कोई नेसेसिटी का ऑप्शन नहीं है। मतलब अगर लेस अट्रैक्टिव कोई कोर्स है, ठीक है, तो आप उससे जाओगे। ऐसा नहीं है कि आप अपनी कन्वीनियंस के लिए नेसेसिटी का बहाना दे दो। जैसे इस केस में तो बहुत सीरियस सिचुएशन थी ना यार, मर जाते, शिप डूब जाता, लेकिन अगर कोई दूसरा ऑप्शन है तो आपको पहले वो एक्सरसाइज करना पड़ेगा। अगर आपने नहीं करा तो फिर नेसेसिटी का डिफेंस आपको नहीं मिलेगा। तो गाइज ये हो गया trespass to land complete. अब बात करते हैं trespass to movable property के बारे में। अब गाइज जैसे trespass to land में अपन लैंड की डेफिनेशन के अंडर में जो भी चीज़ें आती है उसके अगेंस्ट trespass होता है, इसमें मूवेबल प्रॉपर्टी के अगेंस्ट trespass होता है trespass to movable property में। ये डायरेक्ट फिजिकल इंटरफेरेंस होती है with movable property in the plaintiff's possession. यहाँ पोजेशन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो रॉन्ग है ये है wrong against the right of possession. सिर्फ पोजेशन के राइट के अगेंस्ट ये रॉन्ग है, ओनरशिप का इधर कोई रोल नहीं है। इसके लिए केस देखो आर्मरी वर्सेस डेलामेरी। इसमें क्या हुआ था, एक चिमनी स्वीपर बॉय था, उसको एक हीरा टाइप कुछ मिला था, जेवरात टाइप कुछ मिला था, ठीक है, तो वो लेके गया दुकान पे उसको बेचने के लिए, ठीक है, तो दुकानदार ने बोला कि भाई तू इसका ओनर नहीं है तो मैं ये रख रहा हूँ। तो जब इसने केस करा तो कोर्ट ने बोला कि देखो भले ही वो ओनर ना हो, पोजेशन में उसी के था वो जुवेल अभी, तो आपने करा तो है trespass to movable property इसके अगेंस्ट, इस बच्चे के अगेंस्ट जिसके पास ये हीरा मिला था। Trespass to movable property में फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपने जो रॉन्ग कमिट किया है वो इंटेंशनली किया हो या ना किया हो, नेग्लिजेंटली किया हो या ना किया हो, या मिस्टेक से ही करा हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है, ये सब चीज़ों का कोई रोल नहीं है। इसमें केस है कर्क वर्सेस ग्रेगरी 1876 का केस है। इसमें क्या हुआ था, एक बंदा था ए, ए की हो गई डेथ, ठीक है, ए इज डेड। तो ए का कुछ वैल्यूएबल सामान ए की जो सिस्टर थी, ठीक है, उस सिस्टर ने उठा के दूसरे कमरे के अंदर रख दिया और वहाँ से वो चोरी हो गया। तो जब बात कोर्ट में पहुंची तो सिस्टर ने बोला कि देखो मेरा ऑनेस्ट इंटेंशन था, मैं सोच रही थी कि ये मिसप्लेस कुछ हो जाएगा या फिर कोई चुरा लेगा इधर से, इसलिए मैंने यहाँ रख दिया। तो कोर्ट ने बोला कि देखो तुम्हें कोई राइट ही नहीं था उसकी मूवेबल प्रॉपर्टी को ऐसे हिलाने का, तो तुमने trespass to movable property किया है, भले ही तुम्हारा जो इंटेंशन है वो सही था लेकिन ये तब भी ऑफेंस होगा। तो इसीलिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इंटेंशनली किया हो, नेग्लिजेंटली किया हो, ऑनेस्ट मिस्टेक में किया हो या गुड इंटेंशन से किया हो। अगली बात है जो लॉफुल जस्टिफिकेशन और इनएविटेबल एक्सीडेंट है वो वैलिड डिफेंस है टॉर्ट ऑफ trespass में, ठीक है। ये दोनों अगर कंडीशन है ना, इनएविटेबल एक्सीडेंट में अगर हुआ है या लॉफुल जस्टिफिकेशन में हुआ है तो डिफेंस मिल जाएगा, ऑनेस्ट मिस्टेक में नहीं मिलेगा। इसका केस है National Coal Board versus Evans. इस केस में जो डिफेंडेंट थे उन्होंने कॉन्ट्रैक्टर हायर किए जिनका काम एक्सकवेशन करना है। एक्सकवेशन मतलब आ, ये पूरा ये जेसीबी एसीबी से करते हैं ना टाइप से, तो वो करना था। तो वो जो ज़मीन थी उसके नीचे इलेक्ट्रिक केबल डली हुई थी, ठीक है, प्लेंटिफ की इलेक्ट्रिक केबल डली हुई थी और वो टूट गई। अब जो कॉन्ट्रैक्टर थे उनको कोई नॉलेज नहीं थी इस चीज़ की कि वहाँ पे भाई अंडरग्राउंड केबल डली हुई है। तो जो डैमेज हुई ना केबल, तो उसको trespass to movable property नहीं माना गया और उनको नॉट लायबल हेल्ड कर दिया गया क्योंकि वो एक इनएविटेबल एक्सीडेंट था, ठीक है, उनको पता ही नहीं था। तो उसके बाद मतलब वो कैसे कंट्रोल करते हैं उनको जब नॉलेज ही नहीं है और ऐसा किसी को थोड़ा पता है कि दूसरे के लैंड में किसी और की केबल डली हुई होगी, तो इधर इनको छोड़ दिया गया इनएविटेबल एक्सीडेंट का डिफेंस देके।
नेक्स्ट बात करते हैं, कंफ्यूजिंग एक टर्म है detinue. Detinue और trespass में क्या डिफरेंस होता है? देखो, जब डिटेन कर लेता है ना कोई आपके गुड्स, ठीक है, प्लेंटिफ के गुड किसी ने डिटेन कर लिए, मतलब अपने पास रख लिए और दिए नहीं, ठीक है, लॉफुल डिमांड पे भी नहीं दिए, तो प्लेंटिफ रिकवर कर सकता है उनको एक्शन ऑफ detinue लगा के, ठीक है। अब detinue और trespass में क्या अंतर है? एक्शन ऑफ trespass क्यों नहीं लगाएगा? क्योंकि trespass में पोजेशन अभी भी आपके पास ही रहता है, समझ रहे हो। Detinue में पोजेशन सामने वाले के पास जा सकता है। In detinue, the defendant may assume possession of the goods, but in trespass the goods always remain in the possession of plaintiff only. मतलब इन थ्योरी प्लेंटिफ के पोजेशन में ही रहेंगे गुड्स हमेशा trespass के केस में, लेकिन अगर सामने वाले ने पोजेशन ले लिया है तो फिर वो detinue का लगाएगा। ऐसे ही conversion और trespass में अंतर होता है कि conversion consist in wilfully and without any justification dealing with the goods in such a manner that another person who is entitled to immediate use and possession of the same is deprived of that. इसको एक केस से समझो, अगर समझ नहीं आया तो रिचर्डसन वर्सेज एटकिंसन। इस केस में क्या था कि एक बॉटल थी, दारू की बॉटल, और उस दारू की बॉटल में से डिफेंडेंट ने दारू थोड़ी सी निकाल ली थी और उसकी जगह पानी भर दिया था ताकि वापस वो नॉर्मल हो जाए, ठीक है। और इस केस में conversion इसको माना गया था। तो conversion बेसिकली ये होता है कि जब आप किसी चीज़ में इतना चेंज कर दो, ठीक है, बिना कंसेंट के, कि वो मतलब यूज़ करने के लायक ही नहीं रहे और उसकी पूरी मतलब चेंज हो जाए, वो पूरा प्रोडक्ट ही चेंज हो जाए। तो जब आप दारू की बॉटल में से आधी दारू निकाल के पानी डाल दोगे तो वो दारू तो रही नहीं ना, वो कुछ और हो गया। तो conversion काफ़ी सीरियस होना चाहिए, एक पर्सनल पीस ऑफ प्रॉपर्टी में इतना सीरियस कि वो मतलब ऑल्टर कर दे उसकी प्रॉपर्टीज़, पूरी जो चीज़ का conversion किया है। Trespass में ऐसा नहीं होता, trespass में हल्का फुल्का डैमेज हो सकता है, कुछ होता है, लेकिन फिर भी चीज़ वही रहती है। जैसे land में आपके क्रॉप्स ख़राब कर दिए तो तब भी land और वो फील्ड वील्ड रहेगी, लेकिन जब आप एक बोतल में से सब कुछ निकाल के कुछ और डाल दोगे या काफ़ी हद तक निकाल के वापस पानी डाल दोगे तो वो conversion होगा। तो conversion और trespass में कंफ्यूज मत होना, detinue और trespass में कंफ्यूज मत होना। Detinue में पोजीशन सामने वाले के पास चला जाता है, conversion में आप सामान ही चेंज कर देते हो थोड़ा, ठीक है, रहता है वही, लेकिन उसमें काफ़ी ऑल्ट्रेशन कर देते हो। तो ये हो गया guys trespass to immovable property और movable property कंप्लीट। लेकिन ये सुन के जाओ। तो गाइज अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कीजिए। INSTAGRAM पे अपन पढ़ाई की बातें नहीं करते, मीम वीम शेयर करते हैं, टाइम पास करते हैं, और INSTAGRAM पे मैं लाइव भी आता हूँ, ठीक है, आऊँगा मतलब हज़ार हो जाएंगे जब फॉलोअर, अभी तो पता नहीं कितने हैं, डेढ़ सौ दो सौ हैं। तो आप उस पर आके मेरे को फॉलो करो INSTAGRAM पे। और मेरी ऐप भी आ चुकी है गूगल प्ले स्टोर पे और आईफोन के ऐप स्टोर दोनों पे है। उसका कैसे डाउनलोड करनी है, कैसे इंस्टॉल करनी है, वो सब लिंक में दे रखा है, डिस्क्रिप्शन में है लिंक सारे के सारे, और INSTAGRAM का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। और यहाँ पर आप देख सकते हो बाकी वीडियोस टॉर्ट के प्लेलिस्ट में, और यहाँ पे आप मेरे को करो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टाटा, सी या।